Hello guys, how you all? I hope everyone is enjoying their life. और गाइज उम्मीद करेंगे आप सब लोग अच्छे होंगे, सुरक्षित होंगे। Guys UD trend stock market discussion हमारा जो ग्रुप है उसमें एक मैसेज हमने दिया था, लास्ट ईयर जून मंथ की बात है, जिसमें हमने लिखा था कि make position, I am sharing third time in the group for confidence petro, ये स्टॉक का नाम है, इसको नोट कर लीजिएगा। और यहाँ पे हमने ये भी मेंशन किया था कि इसे नज़रअंदाज मत करना, ठीक है। गाइज आज मैं इसको कवर कर रहा हूँ एक वीडियो के थ्रू, और इस वीडियो के माध्यम से आपको एक मैसेज देना चाहता हूँ कि इस स्टॉक को अभी भी आप नज़रअंदाज मत कीजिएगा। ये स्टॉक बहुत अच्छे लेवल्स आने वाले टाइम फ्रेम में हमें दिखा सकता है। जैसे कि मैंने बोला नाइनटीन रुपीज़ प्राइस चल रहा था उस टाइम पे, हमने बोला था फोर मंथ का, का माइंडसेट रखो, थर्टी प्लस टारगेट रखो। कुछ थर्टी सेवन पे लोगों ने बुक भी कर लिया। मेरे कई ऐसे मेंबर है जो टच में थे मेरे से और मुझे अपडेट भी किया उन्होंने कि थर्टी सेवन चला गया, क्या हम एग्जिट ले लें, और हमने एग्जिट भी कर लिया। लेकिन फिलहाल इस स्टॉक की प्राइस जो है वो सत्तर के ऊपर चल रही है, जो कि एक बहुत ही बड़ा अचीवमेंट है इस पर्टिकुलर स्टॉक का। गाइस फंडामेंटल रेशो की मैं बात करूँ बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, तो इस वीडियो में हम फंडामेंटल कॉन्सेप्ट पे चर्चा नहीं करेंगे। यहाँ पे सिर्फ आपको एक इंटीमेशन देना था कि ये स्टॉक अभी और भी परफॉर्मेंस आगे दिखा सकता है, तो इस पे आप अपना व्यू जो है वो स्ट्रॉन्ग रखिएगा। दस हज़ार के अंदर का इन्वेस्टमेंट आप इस पर्टिकुलर स्टॉक में कर सकते हैं। चलिए देख लेते हैं इसके कुछ डेटा को और समझने की कोशिश करेंगे कि अभी के टाइम पे क्या ये स्टॉक अंडर वैल्यूड है कि ओवर वैल्यूड है, क्या ये सस्ता पड़ रहा है या महंगा पड़ रहा है। सारी जानकारी आप तक रखेंगे, वीडियो को शुरू से अंत तक पूरा देखिएगा। तो गाइस सबसे पहले हम देख लेंगे इसकी करंट मार्केट प्राइस हमें कुछ सेवेंटी रुपीज़ देखने को मिल रहा है। लास्ट ट्रेडिंग सेशन की मैं बात करूँ, यानी कि पिछले ट्रेडिंग सेशन की अगर बात करें तो हमें यहाँ पे इलेवन परसेंट गेन देखने को मिली विद इन वन डेज। यानी कि मैं ये वीडियो उसी दिन बनाने वाला था, लेकिन किसी कारणवश वीडियो नहीं बना पाया, तो आज जो है वो मैं बना रहा हूँ वीडियो। डेफिनेटली आप अपने पोर्टफोलियो में इसको ऐड कर सकते हो। बहुत ही स्ट्रॉन्ग व्यू है हमारा इस पर, अभी भी जो है वो स्टॉक कमज़ोर नहीं है। यहाँ पे देख लेंगे इसके कुछ लेवल्स को समझने की कोशिश करेंगे। स्टैटिक्स की अगर हम बात करें गाइस, मार्केट कैपिटलाइजेशन की बात की जाए सबसे पहले तकरीबन दो हज़ार करोड़ के आसपास मार्केट कैपिटलाइजेशन हमें देखने को मिल रहा है। अर्निंग पर शेयर आप देख सकते हो टू पॉइंट फाइव वन। गाइस यहाँ पे आप देख लीजिए पीई की हम बात करेंगे जो ट्वेंटी एट पॉइंट जीरो, जिसका अगर हम कंपैरिजन करें इसके इंडस्ट्री पीई के साथ तो अभी भी ये स्टॉक जो है वो अंडर वैल्यूड स्टॉक माना जाता है, यानी कि अभी भी ये डिस्काउंटेड प्राइस पे ट्रेड हो रहा है। यानी कि आज भी आप ऐड करोगे तो आप इसे महंगाई में नहीं खरीद रहे हो, आप इसको फ़ायदे में ही खरीद रहे हो। तो don't worry, अगर आप इस पर्टिकुलर स्टॉक में इन्वेस्ट करना चाहते हो, मैंने बोला पाँच से दस हज़ार से ज़्यादा आपको इन्वेस्ट नहीं करना है। अगर इससे ज़्यादा इन्वेस्ट करोगे तो फिर वो ले सकते हो, आपके पास जितना पैसा है उसके बेसिस पे। गाइस यहाँ पे स्वॉट एनालिसिस में स्ट्रेंथ के ऊपर हम थोड़ी चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पहले देख लेते हैं थोड़ा रिटर्न्स हमें क्या देखने को मिल रहे हैं।
यहाँ पे बात करेंगे थोड़ा और कुछ।
ईयर टिल डेट 82% की गेन, वन वीक में 20% की गेन, वन मंथ में 11% की गेन। मंथ की बात करूँ गाइस यहाँ पे 10% की gain, six month, one year, two year आप देख सकते हो यहाँ पे सारे टाइम फ्रेम में ये स्टॉक जो है वो हमें प्रॉफिट देते हुए नजर आया है, यानी कि स्टॉक में स्ट्रेंथ बहुत अच्छी आने वाले टाइम फ्रेम के लिए।
तो गाइस बात कर लेते हैं स्वॉट
एनालिसिस के थ्रू यहाँ पे देखेंगे स्ट्रेंथ हमें क्या देखने को मिल रही है, good quarterly growth in recent result. और यही एक पॉइंट था जिसको नजर में रख के हमने स्टॉक को नाइनटीन रुपीज़ में सजेस्ट किया था, जो कि आज 71 पहुंच गया है। अभी भी यहाँ पे समय गया नहीं है, आपका व्यू स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। कंपनी विद लो डेट, यहाँ पे कंपनी पे कर्जा भी हमें कम देखने को मिल रहा है। और सबसे बेहतरीन यहाँ पे अगर पॉइंट की मैं बात करूँ guys, F I I and F P I और institutional increasing their share holding, ये इंपॉर्टेंट है। आपको ये देखना है कि यार बड़े-बड़े जो इन्वेस्टर हैं वो कहाँ पे निवेश कर रहे हैं और कहाँ पे इंक्रीज कर रहे हैं अपना इन्वेस्टमेंट, यानी कि उनका व्यू इस पर्टिकुलर स्टॉक के साथ स्ट्रांग है तो आप भी उनके पीछे पीछे थोड़ा अमाउंट लगा के रिस्क ले सकते हैं। साथ ही बताना चाहूँगा गाइज, यहाँ पे नियर 52 वीक हाई है, जो कि एक रिस्क फैक्टर है। कई बार 52 वीक हाई से नीचे गिरते हुए हमें नजर आता है, लेकिन स्टॉक हाई बनाते हुए आगे बढ़ रहा है, तो आप जो है वो इसमें रिस्क रखना चाहूँगा गाइज।
एक और चीज़ आपके सामने ले पाओगे।
इतना छोटा स्टॉक होने के बाद भी आप देख सकते हो 2017-18 में मिस किया, 19 एंड 20 यहाँ पे डिविडेंड भी स्टॉक देते हुए आ रहा है, यानी कि स्टॉक जो है वो एक इन्वेस्टर की नज़र से देखें तो चारों तरफ से स्ट्रॉन्ग नज़र आ रहा है, इवन डिविडेंड भी दे रहा है, जो कि बहुत बड़ी बात होगी इस टाइप के स्टॉक के लिए। तो कॉन्फिडेंस पेट्रो पे आपका व्यू स्ट्रांग होना चाहिए और इस शॉर्ट वीडियो के थ्रू आप तक यही मैसेज पहुंचाना चाह रहा था कि इस स्टॉक को नज़रअंदाज मत करना। आप चाहें तो व्हाट्सएप पे, टेलीग्राम पे हमें पिंग कर सकते हैं। पर्सनली क्वेश्चन कोई आ रहा है दिमाग में तो आप हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। चलिए देख लेंगे इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न को और समझने की कोशिश करेंगे कि वहाँ पे हमें क्या कुछ देखने को मिल रहा है। तो गाइस बात कर लेंगे इनके शेयर होल्डिंग पैटर्न की। तो यहाँ पे सीधे हम आ जाते हैं नीचे और यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट डेटा है वो आपके सामने रखना है। प्रमोटर होल्डिंग आप देख सकते हैं, प्लेजिंग आप देख सकते हैं। गाइस मैंने कई बार बोला है कि अगर प्रमोटर प्लेजिंग है तो हमें वो स्टॉक रिस्की लगता है, लेकिन प्लेजिंग इतना ज़्यादा नहीं है, तकरीबन एक परसेंट, वन पॉइंट थ्री परसेंट हमें देखने को मिल रहा है, जो कि इतना बड़ा नहीं है। टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, धीरे धीरे ये मिनिमाइज कर देंगे। F I Is, F P Is जो है वो यहाँ पे आप देख पा रहे हो गेन होते हुए हमें नजर आ रहा है, जो कि डी I भी आप देख सकते हो गाइज यहाँ पे हमें इंक्रीज होते हुए नजर आ रहा है। गाइज स्टॉक के ऊपर अपना व्यू स्ट्रॉन्ग रखिएगा। कोई भी डाउट या सुझाव है तो नीचे कमेंट करके बताइए और मुझे बताइए गाइज कि इस टाइप की शॉर्ट वीडियो अगर मैं मोबाइल से रिकॉर्ड करके आप तक पहुंचाऊं तो आपको कैसा लगेगा। आपके कमेंट जो है वो हमें और भी नई वीडियो लाने के लिए इंकरेज करती है, तो कमेंट ज़रूर कर दीजिए, लाइक ना करोगे तो चलेगा। ठीक, इस टाइप की वीडियो रेगुलर रूटीन में आएंगी और यहाँ पे शॉर्ट टर्म स्टॉक्स भी अब डेली आएंगे। इंट्राडे सीरीज हम कंटिन्यू करेंगे डेफिनेटली, लेकिन अब इस टाइप की मोबाइल से रिकॉर्ड की हुई वीडियोज़ भी आपके सामने रखी जाएंगी, जिसकी मदद से आप जो है तो बेहतरीन स्टॉक का सिलेक्शन कर पाएंगे। चलिए गाइस मिलते हैं एक साथ किसी और नई वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखें। Love you all, take care, bye bye.